नमस्कार दोस्तो मैं अमर्ष स्वागत करता हूं यूटूब चैनल जी के कलास में अगर दोस्तो इस चैनल पर आप नहीं है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को दबा लीजिए क्योंकि मैं एक्जाम से संबंदित महतूप प्रशनों के कमपा वीडियो पसंद आए तो इसको आगे सेयर करिए कि जिससे साथ आपके दोस्तों को इस वीडियो से कुछ लाव मिल सके तो आएए इस वीडियो के पहले प्रशन को देखते हैं जो कि काफी महतुपूर्ण है नमबर पहला है भारतिय सन्विधान के किस अनुचेद के अंतर गत राश्च्टि पती पर महावी योग चला जा सकता तो इस क्विशन का सही अंसर आ उप्सट नमर ए अनुच्छ 16 के तहत राश्च्ट पती पर महा वियोग चला जा सकता है राष्ट्रपति द्वारा सन्विधान के प्रावधानक उलंगन पर संसत के किसी भी सदन द्वारा उस पर महाभ्योग लगा जा सकता लेकिन इसके लिए आवस्त्यक है कि राष्ट्रपति को 14 दिन पहले लिखित सूचना दी जाए जिस पर उस सदन के 14 सद्धियों का हस्ताक् अनुछेद दिया उनके बारे में जान लेते हैं जो आप्सिन नमर भी अनुछेद 306 नहीं इसमें राष्ट्र पति सहसन के बारे में दिए गया और आइए हम क्वेश्ट्र नुबर दूसरा देखते हैं प्रश्ण संख्या जो दूसरा है वह है पंचायती राज्य भारतिय सन्विधान के किस अनुछेद में तो इसका जो सही अंसर है दूस्तों आप्शन नमरे अनुछेद 243 में पंचायती राज के बारे में बताए गया है क्वेशन नमर तीसरा देखते हैं आरतिय सन्विधान के किस अनुछेद के तहथ संसद को सन्विधान में संसोधन करने का अधिकार दिया गया है तो इसका सही एंसर होगा वह ऑप्षन नमबर डी अनुछे 368 में सन्विधान संसोधन का प्रवधान या उल्लेक किया गया है 79 में राजसूशी के कुछ विशयों के संबंद में विदी बनानी के बारे में लेख किया गया है और अनुछेद 361 में राष्ट्रपती और राज्येपालों और राजपरमुखों का संड़क्षड के बारे में लेख किया गया है आईए हम प्रशन संख्या चौथा देखते है जो कोईशन नमबर चौथा है दोस्तों आपके सामने यह रहा राज्येपाल को अध्यादेश जारी करने की सक्ति किस अनुछेद में वर्णित है तो दोस्तों इसका सही एंसर जह है वह है आपसर नमबर सी 213 अनुछेद 213 में राज्येपाल को अध्यादेश जारी करने की सकती परदान की गई है प्रश्ण संख्या पांचवा है प्रश्ण संख्या पांचवा आपके सामने यह रहा है किस अनुछेद के अंतरगत राज में नीती निदेशक तत्यों का उलेख है तो इसके सही अंसर है आपसन नुमबर बी अनुचेद 36 177 में नीती निदेशक तत्यों का उलेख है कुछ यहकर अनुचेद 112 1623 में राजी के बारे में दिया गया है अनुचेद 3213 mart 3.9 में नीर्वाचन को में दिया गया है और अनुचेद 1922 के कि क्वेश्चन नमबर छाठवा देखते हैं क्वेश्चन नमबर छाठवा आपकी सामने यह रहा किस अनुछेद के अंतरगत भारत रत्न दिया जाता है तो इसका सही एंसर होगा वह आपसन नमबर 8 इनुछेद 18-1 उसल आर ऑफसन नमबर डी अनुछेद 18 के तहफ भारत रत्न दिया जाता है दोस्तों अनुछेद अठाथ 18 जो करिंद और पर आधिये जाते हैं आपकुछ दिये उनके बारे में जान लेते हैं जो स्वातनता परदान की गई है यह कोश्चन नमब सातवा रहा यह आपके सामने यह दोस्तों दोस्तों काफी इंपोर्टेंट यह बहुत बार कोश्चन जो पिछली एक्जामों में पूछे जा चुके हैं और पूछे जा भी सकते तो इसको आप याद कर लिजेगा कि जो भारती सनुधान के किस अनुछेद में प्रेश की स्वतनता का वड़न है तो यह आप्सन नमब डी अनुछेद 19 क किस अनुछेद में नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रादान किये गया है तो अनुछेद जो है 12-35 अनुछेद 12-35 ऑप्सन नमबर सी इसका सही एंसर होगा जो यह मौलिक अधिकार अमेरिका से लिया गया है ठीक है अनुछेद 15-11 अगला क्यों नमबर 11 क्या है कि राष्ट्रपती को किस अनुछेद के अंतरगत अध्यादेश जारी करने की सकती प्रादान की गई है आपके सामने ऑप्सन है आप अगर मालूम में इसका क्वेश्चन आप एंसर दे सकते हैं आईए मैं इसका सही एंसर बताता हूं इसका सही एंसर होगा अनुछेद 123 के तहट राष्ट्रपती अध्यादेश जारी कर सकता है यहाँ पर कुछ अप्सन कुछ अनुछेद यह उनके बारे में जान लेते हैं जो अनुछेद 110 है इसमें क्या इसमें धन विदेख को परिभासित किया गया है 124 में क्या है इसके अंत्रगत सरोष्च नियाले का गठन का वर्णन है और 144 में क्या है दोस्तों नियंत्रण एवं महालेखा परिक्षक के नियुक्ती राष्ट्रपती द्वारे की जगे उसके बारे में उलेख है क्वेशन नमर बारवा रहा आपके सामने भारती सन्वीधान की किस अनुष्चेद में विद आयोग का उलेख किया गया है तो दोस्तों पर जो बारवा है वो विद आयोग के बारे में तो विद आयोग जो आप्सन नमर्ड नूचे अनुछे दोसो असी है option number B उसके तहट वित आयोग का उलेख किया गया अनुछे 280 के तहट यहां पर कुछ अनुछे दियों के बारे में जान लेते हैं अनुछे 326 में क्या अनुछे 326 में लोकसभा तता विजन सभा में जब चुना होगा वियस्यक मता अधिकार के अधार पर होगा ठीक है और तीन सो अनुछे 315 में क्या 315 में संग यह राजियों के लिए एक लोग सिवा आयोग के अस्थापना की जाएगी और अनुछे 275 में कि केंद्र द्वारा राजियों को सहायक अनुदान दे जाने का प्राव भाद के किस अनुछेद में हैं तो इसका जो सही answer option नुबसी अनुछे 300 कव में संपति का अधिकार दिया गया है ठीक है कोकिनमर 14 देखते हैं को आपके सामने यह इसका answer आपको मालूम है तो आप इसका answer दे सकते हैं अगर नहीं तो आई हम जानते हैं इसका सही answer क्या होगा तो इसका सही अंसर होगा option number D अनुछेद 110 110 में क्या है धन विध्यक को परिभासित करने का उल्लेक किया गया है ठीक है मतलब धन विध्यक को अनुछेद 110 में परिभासित किया गया है और जो अगला question है दोस्तों वह है सरवच्य नयालय का घठन सन्वी धान के किस अनुछेद में है तो इसका जो सही अंसर है वह दोस्तों है 124 option number C अनुछेद 124 में सरवच्य नयालय का घठन सन्वी धान के अनुछेद 124 में है दोस्तों कुछ option आपकी सामने दिये हैं उसके बारे में जान लेते हैं और नुच्षेद 123 में क्या है तो अध्यदेश राष्ट्रपदी को अध्यदेश जाने करने का अधिकार अभी आपको बताया और 300 कव में क्या है तो इसमें है आप संपती का अधिकार है और अनुच्षेद 3 star 6 में क्या है तो यह सन्सा विधान संसोधन करने के बारे में दीया गया तो अगर यह वीडियो आपको पसंद आया होगा थोड़ा सबीमाद ाद्धार साबित हुआ होगा तो यह वीडियो का आगे से हर करिए कि लोग इसके थोड़ा जनकारी ले ले और मेरे चैनल से जुढने के लिए इसको सब्सक्राइब करकर बेल नोटिफिकेशन आइकन को दबा लेंगे मैं आगे भी ऐसे ऐसे वीडियो आपको जब जब अपलोड करूंगा उसके नोटिफिकेशन मिल जाएंगे थैंक्स फर वाचिंग इस वी